Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप? सभी ठीक होंगे। तो मैं इस मॉर्निंग से अपना वीडियो स्टार्ट नहीं कर पाई थी, तो मैं तीन बजे के आसपास का टाइम था और मैं शाम से अपना वीडियो स्टार्ट कर रही थी। तो यहाँ पे जो है कि आज के दिन बहुत ज़्यादा गर्मी हो रखी थी, तो मैं जो है कि अभी अपने गाय वाले घर में जा रही हूँ गाय को पानी वगैरह देने के लिए, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी, धूप भी बहुत ज़्यादा थी, जिसकी वजह से तो प्यास तो लगती है। बट ये था ना कि मौसम जो है धूप छाँव का हो रहा था, कभी बहुत ज़्यादा गर्मी हो जा रही थी जब तेज़ धूप निकल रहा था, और कभी जो है कि छाँव हो रही थी तो हल्का हल्का ठंडा भी हो रहा था। और धूप इतनी तेज़ थी कि आप देख सकते हैं मेरी आंखें भी नहीं खुल रही थी। और यहाँ पे मैं गाय वाले घर में आ गई थी उसको खाने वाने देने के लिए, और धूप बहुत ज़्यादा थी तो थोड़ी देर के लिए मैं यहीं पे खड़ी हो गई थी। और पीछे आप देख सकते हैं कि जो कालू है वो बंधी हुई थी, तो उसको पानी वगैरह मैंने दे दिया था, वो पी ली थी और कुछ खाने को दे के फिर मैं वापस से मैं जा रही हूँ दूसरे घर में। और बहुत ज़्यादा जो है कि वेदर भी आप देख सकते हैं कि धूप छाँव का हो रहा था। और यहाँ पे मैं घर आ गई थी और बहुत ज़्यादा देख सकते हैं मुझे स्वेटिंग हुई थी, पसीना बहुत ज़्यादा हो रहा था। मैं तो मैं थोड़ी देर के लिए बैठ गई और रेस्ट करी। उसके बाद मैंने अभी लंच भी नहीं किया था तो मुझे अभी भूख लग गई थी, तो मैं लंच करूँगी। लंच का टाइम नहीं था फिर भी मुझे भूख लगी थी, क्योंकि मैंने ब्रेकफास्ट किया उसके बाद कुछ नहीं खाया था, क्योंकि बर्थडे था तो उसकी थोड़ी बहुत तैयारियाँ चल रही थी। तो किचन में आ गई थी और यह सिंपल सा फ्राइड राइस बनाया था, बहुत सिंपल तरीके से, बट बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। तो यहाँ पे जो है कि मैं अपना फ्राइड राइस जो है खाऊंगी और जो है कि उसके बाद आगे का काम मैं करूँगी। तो यहाँ पे मैं अपना जो है कि लंच लेके और रूम में आ गई थी खाने के लिए। तो खाने के बाद मैं सो गई थी और सोने मतलब रेस्ट करी, एक घंटे के लिए मैं सोई थी और साढ़े पाँच का टाइम हो रहा था तो मैं सो करके उठ गई थी। उसके बाद जो है कि अब डेकोरेशन की तैयारियां करनी है, अब भतीजी का बर्थडे था तो उसको भी देखना था। तो कुछ ख़ास नहीं है, बस सिंपल सा था। तो किचन में यहाँ पे आ, कुछ मैं बना रही थी, चना बॉईल करने के लिए रखी थी, तो मैं चेक करने चली गई थी और यहाँ डेकोरेशन भी स्टार्ट हो गया था। तो बहुत सिंपल सा था, किसी को नहीं, घर में बस हम लोगों ने किया था, कोई किसी को इनवाइट नहीं किया था। तो ये कुछ इस तरह से डेकोरेशन था, आप ये देख सकते हैं, और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। उसके बाद जो है कि डेकोरेशन के बाद में थोड़ा बहुत जो और काम था वो किया और उसके बाद मैं जो है केक लेने गई, केक लेके आ गई थी। तो ये देखिए केक आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा यम्मी और टेस्टी था ये केक। उसके बाद जो है खाना बनना भी स्टार्ट हो गया था। तो यहाँ पे आलू और परवल की सूखी सब्जी थी, रायता जो कि अभी बन रहा था, और यहाँ पे ये छोले बन रहे थे। और उसके बाद जो है कि पनीर की भी सब्ज़ी बनी थी, तो ये बस अभी बन रहा था, बना नहीं था, और सात बज चुकी थी। उसके बाद खीर था और फिर उसके बाद आगे का कोई भी वीडियो मैं शूट नहीं कर पाई थी, रात काफ़ी हो गई थी। तो जो है कि डायरेक्ट रात की ये क्लिप थी, तो मैं सो गई थी। और जो है कि उसके बाद देख सकते हैं मेरी भतीजी को इसी का आज बर्थडे था।
तो थोड़ा बहुत इंजॉय किया, ज़्यादा नहीं किया, सिंपल सा था। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल पर आए तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक तक।